नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exam tak में। आज है 27 मई और आज के इस करंट अफेयर के वीडियो में हम लोग काफी इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं सभी क्वेश्चंस के बारे में। जो भी क्वेश्चन आज या कल तक जो बने हैं क्वेश्चंस, उन क्वेश्चंस के बारे में हम लोग पूरा डिस्कशन करने वाले डिटेल में एंड साथ में आपको जनरल नॉलेज भी मिल जाएगा। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग वहां पर आपको इसकी क्विज और पीडीएफ दोनों मिल जाएगी। एंड इसके अलावा आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आपको काफी बेनिफिट मिलेगा आने वाले टाइम में। ओके, तो अभी फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कौन सा देश 28 साल बाद नई परमाणु परीक्षण की योजना बना रहा है, ठीक है ना। तो अमेरिका देश है जो अभी अपना 28 साल बाद नई परमाणु परीक्षण की योजना बना रहा है। ओके, सेकंड क्वेश्चन कौन सा है? भारत टिड्डी मारने वाले कीटनाशकों की आपूर्ति किस देश को करेगा, ठीक है ना। कीटनाशकों की आपूर्ति किस देश को करेगा टिड्डी मारने वाले दलों को? तो ये करेगा ईरान देश को, ठीक है ना, क्योंकि ईरान से ही टिड्डियां आती हैं पाकिस्तान, फिर आती हैं इंडिया में, स्पेशली राजस्थान एंड गुजरात में, ठीक है ना। तो ये इंडिया आपूर्ति करेगा ईरान को, ठीक है ना। अब ईरान की बात है तो ईरान के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट आप लोग फैक्ट्स जान लीजिए। ईरान के राष्ट्रपति अभी कौन है? ईरान के राष्ट्रपति अभी हसन रूहानी है, ठीक है ना। एंड ईरान अभी के टाइम में इंटरनेशनल करंट अफेयर्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ईरान और अमेरिका के बीच में अभी काफी समय से तनातनी चल रही थी, ठीक है ना। तो हसन रूहानी ईरान के राष्ट्रपति। ओके, ईरान की राजधानी कौन सी है? तेहरान है। ईरान की मुद्रा है रियाल, ठीक है ना, ईरानी रियाल। तो ये भी आपको इंपॉर्टेंट रखना है। एंड इसके अलावा एक और फैक्ट है टिड्डी के बारे में। टिड्डी चेतावनी संगठन है जो उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो उसका हेडक्वार्टर है राजस्थान के जोधपुर में, ठीक है ना। पहले इसका हेडक्वार्टर था कराची में, लेकिन जब उन्नीस सौ सैंतालीस में इंडिया पाकिस्तान अलग हुए तो इसका हेडक्वार्टर जोधपुर में आ गया था, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है, टिड्डी चेतावनी संगठन का हेडक्वार्टर जोधपुर में। बाकी ईरान के बारे में आपको ये फैक्ट्स याद रखने हैं। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन है, नवीनतम विश्व इस्पात रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारतीय इस्पात उत्पादन कितनी गिरावट आई है, ठीक है ना। तो ये नवीनतम विश्व इस्पात रिपोर्ट आई है 2020 की, जिसमें भारतीय इस्पात उत्पादन को कितनी गिरावट आई है, तो ये आई है 65% की, क्योंकि 65% गिरावट हो गई कोरोना वायरस लॉकडाउन की वजह से, ठीक है ना। ये रिपोर्ट किसने जारी की है? तो विश्व इस्पात संघ ने की है। और विश्व इस्पात संघ के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स में। एंड इसकी स्थापना कब हुई थी? 10 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ में। ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। फोर्थ क्वेश्चन है, भारत में दवा नियामक प्रणाली में सुधार के लिए सरकार द्वारा गठित उच्च स्तरीय समिति का प्रमुख कौन है? तो अभी हेड कौन है? राजेश भूषण, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना, उस गठित समिति के अध्यक्ष कौन है? राजेश भूषण, ओके। पांचवा क्वेश्चन की बात करें, किस देश ने पूरी तरह से कोरोना वायरस राज्य आपातकाल हटा दिया, ठीक है ना। तो अभी कौन सा देश है जिसने अपने पूरे देश से एक तरह से कह सकते हैं लॉकडाउन को हटा दिया, तो वो है जापान। जापान ने अभी अपने देश में कोरोना वायरस के कारण जो लगा था राज्य आपातकाल वो अभी हटा लिया है, ओके। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी सामान्य ज्ञान 2020 की ई बुक नहीं खरीदी है तो आप जल्दी से खरीद लीजिए। इसमें आपको विविध सामान्य ज्ञान, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, हिस्ट्री, पॉलिटिकल, स्पोर्ट्स, कंप्यूटर के बारे में पूरी डिटेल मिल जाएगी इसी बुक में। और ज्यादा जानकारी के लिए आप लोग नीचे लिंक दिए गए हैं जहां पर क्लिक करके आप लोग जान सकते हैं, ठीक है ना। बात करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की, किस राज्य ने खेल को औद्योगिक दर्जा दिया है? किस राज्य ने खेल को औद्योगिक दर्जा दिया है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अभी मिजोरम राज्य ने खेल को औद्योगिक दर्जा प्रदान कर दिया, ठीक है ना। मिजोरम राज्य की बात आई है तो यहाँ पर बात करते हैं इसकी राजधानी कौन सी है? राजधानी आइजोल है। मुख्यमंत्री कौन है? जोरमथांगा। एंड यहाँ के राज्यपाल कौन है? पी एस धरन पिल्लई, ओके। और मिजोरम में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? तो यहाँ पर ग्यारह डिस्ट्रिक्ट है अभी मिजोरम में, ओके। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सातवें क्वेश्चन की, किस राज्य ने श्रमिकों को अन्य राज्यों में काम करने के लिए अनुमति प्राप्त करना अनिवार्य किया है, ठीक है ना। तो किस राज्य ने अपने श्रमिकों को अन्य राज्यों में काम करने से पहले उनको अनुमति प्राप्त करना अनिवार्य कर दिया? तो अभी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने कर दिया, ठीक है ना। क्योंकि आपने देखा उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश और बिहार से मोस्ट ऑफ जो होते हैं श्रमिक वो जाते हैं अलग अलग स्टेट्स में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य ने ये कंपलसरी कर दिया है परमिशन लेना, ओके। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? दो लाख तिरालीस हजार दो सौ छियासी किलोमीटर स्क्वायर। एंड इसके सीएम कौन है? सीएम है योगी आदित्यनाथ एंड राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, ओके। आनंदीबेन पटेल पहले गुजरात की मुख्यमंत्री थी, उसके बाद ये एमपी की गवर्नर थी और अभी उत्तर प्रदेश की गवर्नर है, ओके। तो ये आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी है? लखनऊ, ओके। उत्तर प्रदेश हाईकोर्ट कहाँ है? इलाहाबाद में। चलिए आठवें क्वेश्चन की बात करते हैं, फुटबॉलर अरिट्ज अदुरिज ये कौन से देश के हैं जिन्होंने अभी संन्यास लेने की घोषणा की है हाल ही में, ठीक है ना। फुटबॉलर अरिट्ज अदुरिज किस देश के? तो स्पेन के ये फुटबॉलर है, ओके। तो स्पेन की बात है तो स्पेन कोरोना वायरस के कारण अभी काफी ज्यादा संकट में रहा था। स्पेन के प्रधानमंत्री कौन है? पेड्रो सांचेज, ओके। इनका नाम याद रखना है, पेड्रो सांचेज। स्पेन की राजधानी क्या है? मैड्रिड, ओके। एंड स्पेन की मुद्रा है, है यूरो, ओके। ये यूरोपियन देश है एंड ज्यादातर यूरोपियन देशों की मुद्रा यही होती है, यूरो। चलिए बात करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की। आज का लास्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक के नए मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वर्ल्ड बैंक के नए मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये क्या है? कॉर्मेन रेनहॉर्ट ने मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया इन्हें कॉर्मन रेनहार्ट। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आपने याद रखना है। वर्ल्ड बैंक का क्वेश्चन कल भी था, आज भी है। वर्ल्ड बैंक के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कल मैंने जो आपको सवाल पूछा था उसका जवाब क्या है, विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, मैंने ये सवाल पूछा था कल आपसे क्विज में, उसका आंसर है विश्व बैंक की स्थापना जुलाई 1944 में हुई थी, ठीक है ना। एंड अभी यहाँ पर ऊपर के सवाल में बात हुई थी कि भारत के किस राज्य ने खेल को औद्योगिक दर्जा दिया है, तो मिजोरम राज्य ने खेल को औद्योगिक दर्जा दिया है। तो आज के क्वेश्चन का यही है, एकदम सिंपल से सिंपल क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है, ठीक है ना। तो भारत के स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है वो आपको बताना है। एंड ये इस सवाल का आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। ज्यादा से ज्यादा कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए इसी तरह के वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।